सो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल विवान तिवारी में। विवान तिवारी, इसका नाम मैं प्रियांशु तिवारी करने वाला हूँ, so please be ready for that also. तो चलो गाइज, अब मैं बताता हूँ आपको इस वीडियो में मैं जो बताने वाला हूँ, इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं जो बताने वाला हूँ वो बताने वाला हूँ आपको एक बहुत बेहतरीन स्कैल्पिंग स्ट्रैटेजी। क्या बताने वाला हूँ? Scalping strategy. राइटिंग में मत जाना, राइटिंग बहुत ख़राब है मेरी भाई, बहुत मतलब आपको क्या हम बताएं, बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। तो आप लोग राइटिंग पर मत जाइएगा, बात सुनिए समझिए। और मैं आपको कुछ साइकोलॉजी वाली चीज़ बताऊँगा, आप लोग जो फिन निफ्टी में ट्रेड ले सकते हो और फिन निफ्टी में आप लोग ट्रेड ले सके, बहुत अच्छा प्रॉफिट जो है बुक कर सकते हो। किस दिन के लिए? एक्सपायरी के लिए। अगर आप आपके पास एक लाख कैपिटल है तो आप उस पर जो है सत्तर से अस्सी हज़ार का जो रिटर्न जो है जनरेट कर सकते हो, सिर्फ एक्सपायरी के दिन की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स, ये कैसे लोगे, इसके पीछे क्या साइकोलॉजी रहती है, क्या मेंटल डिसऑर्डर्स रहते हैं, कैसे आप लोग कैसे आप लोग ये प्रॉफिट बुक कर पाओगे। मैं प्रॉफिट आज का दिखा देता हूँ। मेरा आज का जो प्रॉफिट है वो है करीबन दस हज़ार तक का, और कैपिटल जो यूज़ है वो फ्रेंड्स यूज़ है इसमें थर्टी थाउजेंड का। तो मैं आपको बताने वाला हूँ, वो आप ध्यान से सुनना, सीखना, समझना और इसको इम्प्लीमेंट करके जरूर देखना, बहुत अच्छा रिटर्न आपको जनरेट करके मिलेगा। तो गाइज अब चलो वीडियो में बढ़ते हैं आगे। फ्रेंड्स देखो, मार्केट जो है खुलता है और खुलने के बाद मार्केट या तो दो जगह दो चीज़ें करता है, या तो मार्केट नीचे जाएगा या तो मार्केट ऊपर जाएगा, ठीक है। तो आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, आपको जो है मॉर्निंग में जो है तभी ट्रेड करना है जब आपका कोई ऐसा सेटअप हो जो बन रहा हो उस टाइम और आप उस पर ट्रेड ले सकते हो। मतलब मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि आपका कोई सेटअप हो जो उस टाइम बन रहा हो, आप उस पर ट्रेड ले सकते हो, तो आप लोग जो है सुबह के टाइम में, मॉर्निंग के टाइम में आप लोग जो है ट्रेड कर सकते हो। अब आप लोग को मेरी जो स्ट्रेटजी है वो कब वर्क करती है, मेरी स्ट्रेटजी वर्क करती है वो वर्क करती है मार्केट के लास्ट आवर्स में। मार्केट के लास्ट आवर्स में मेरी स्ट्रेटजी वर्क करती है और इस स्ट्रेटजी को मैं बताता हूँ, इस स्ट्रेटजी को मैं कैसे यूज़ करता हूँ, कैसे इंप्लीमेंट करता हूँ, वो सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा। अब देखो, मार्केट जो है, जो एक्सपायरी होता है उस टाइम अगर वो बुलिश है या बेयरिश है, ट्रेंडिंग एक्सपायरी है, तब तो भाई ये स्ट्रेटजी कोई मतलब नहीं है, स्ट्रेटजी का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अगर मार्केट जो है एक बहुत रेंज में, अब देखिए, और जो मार्केट, एक बात बताता हूँ, जैसे कि अगर मार्केट बहुत दिन पे क्या रहता है, या तो अपसाइड रैली करता है या तो डाउन साइड रैली करता है एक्सपायरी के दिन, ठीक है। और मार्केट एक टाइम पे क्या होता है, मान लीजिए एक टाइम पे मार्केट ऐसा होता है जिस दिन ऐसे बुलिश बुलिश टू साइडवेज, अब बुलिश टू साइड, बुलिश गया साइडवेज हो गया, फिर बुलिश गया फिर साइडवेज हो गया, फिर बुलिश गया फिर साइडवेज हो गया। एक होता है बियरिश टू साइडवेज, बियरिश गया फिर साइडवेज हो गया, बियरिश गया फिर साइडवेज हो गया, बियरिश गया फिर साइडवेज हो गया, ठीक है। तो इस तरीके के मार्केट जो होते हैं एक्सपायरी के दिन हम लोग देखने को मिलते हैं। अब हमको ये ट्रेड किस दिन इंप्लीमेंट करना है, ये ट्रेड हम लोग को जो इंप्लीमेंट करना है वो सिर्फ बुलिश टू साइडवेज में या फिर साइडवेज में या फिर किसी रेंज में मार्केट बनना चाहिए, तभी हम ये जो है ये स्ट्रेटजी इंप्लीमेंट करेंगे। किसी ऐसे छोटे रेंज में मार्केट अगर बन गया लास्ट के आवर्स में, ऐसे छोटे रेंज में मार्केट बन गया किसी लास्ट के आवर्स में, तो हम लोग ट्रेड करना एकदम वो मेरी परफेक्ट, मैं बता रहा हूँ वो एकदम परफेक्ट स्ट्रेटजी है और उससे आप कमाओगे ही कमाओगे, ठीक है। तो आप लोगों को इस बात, इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ट्रेड को इम्प्लीमेंट करना है। चलो, तो पहला जो चीज़ है, पहला आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि मार्केट जो है एक चैनल में चल रहा हो, कोई भी हो, मतलब मान लो मार्केट अगर ऐसे चल रहा है, ऐसे मार्केट, मान लो मार्केट ऐसे चल रहा है, तो मार्केट को जो है आपको देखना है कि एक ट्रेंड लाइन यहाँ से गुजर रही है कि नहीं गुजर रही है। अगर यहाँ से ट्रेंड लाइन गुजर रही है और यहाँ पे जो है देख लो एक छोटे छोटे कैंडल्स बनाते हुए दिख रहे हैं। अब जब छोटे छोटे कैंडल बनाते हुए दिख रहे हैं ना, तो एक चीज़ आपको ध्यान देना होगा। क्या ध्यान देना होगा गाइस, कि मार्केट जो है किसी साइड तो ब्रेक करेगा और बहुत अच्छा मूवमेंट देगा, क्योंकि मार्केट यहाँ पे जो बहुत तगड़ा कंसोलिडेशन कर रहा है, वो भी एक्सपायरी के दिन पे, वो भी लास्ट आवर्स में कंसोलिडेट कर रहा है, ठीक है। तो आप लोग को ये चीज़ ध्यान रखनी होगी। उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको जो है एक रेंज मार्क करना है। अब वो चाहे ऐसी रेंज हो सकती है, चाहे वो ऐसी रेंज हो सकती है, चाहे वो ऐसी रेंज हो सकती है, ठीक है, चाहे वो ऐसी रेंज हो सकती है। तो आपको इस तरीके की रेंज आप लोग को जो है एक मार्क कर लेनी है। तो मैंने यहाँ पे देख सकते हो मार्क करके रखा हुआ है अपना रेंज, ये मेरा रेंज था ब्लू कलर का लाइन, मैंने इसको मार्क करके रखा है। और मुझे जो है नीचे क्लोजिंग करती हुई कोई भी कैंडल नहीं दिखाई दी, नीचे क्लोजिंग करते हुए कोई भी कैंडल नहीं दिखाई दी मुझे। जो मुझे क्लोजिंग करते हुए जो अपसाइड पे यहाँ पे जो कैंडल करती और क्लोजिंग करते हुए दिखाई दी, मैंने यहाँ पे जो है तीन से चार रुपये का जो मेरे पास चल रहा था, मैं ओ टी एम मैंने लिया एटीन फोर हंड्रेड का, और मैंने तीन से चार रुपये पे यहाँ पे मैंने लिया, और ये मैंने यहाँ पे बुक जो किया वो मैंने सात आठ रुपये के करीब यहाँ पे मैंने बुक किया। तो फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हो कितना तगड़ा मूवमेंट हम लोग को, एक बार जान लो आप लोग देख लो, ये छोटा मोटा मूवमेंट नहीं है, ये भी बहुत अच्छा मूवमेंट है, ठीक है। और आपको जो है एक्सपायरी के दिन इसमें बहुत अच्छा प्रीमियम इंक्रीज कर जाता है, स्पाइक मार देता है, ठीक है। यहाँ तक स्पाइक मारा इसने, तो हम लोगों ने बुक कर लिया। अब ज़रूरी नहीं है कि हर एक दिन ऐसा ही रहे, किसी दिन मान लो, किसी दिन मान लो आप लोगों को, चलिए मैं एक्सपायरी तो नहीं दिखा पाऊंगा क्योंकि एक्सपायरी ढूंढने में बहुत टाइम लगेगा, वीडियो बहुत लंबी हो रही है, लेकिन हाँ मैं आप लोग को एक दिन जरूर बता देता हूँ कि मान लीजिए कोई ऐसा दिन हो। अब देखिए मान लीजिए मान लीजिए ये दिन एक्सपायरी का है, ठीक है। अब ये एक्सपायरी के दिन है और आपको जो है अपनी स्ट्रेटजी वर्क करनी है। मार्केट ऊपर गया नीचे गया, आप लोगों ने जो है एक ट्रेंड लाइन ऐसे ड्रॉ कर ली, ट्रेंड लाइन ऐसे ड्रॉ कर ली। अब इस ट्रेंड लाइन पे मार्केट जो है एक्सपायरी के दिन चल रहा है। अब मार्केट क्या किया, मार्केट ने बहुत तगड़ी चीज़ की जो हमारे स्ट्रेटजी में आ रही है, मार्केट ने लास्ट आवर्स में यहाँ पे कंसोलिडेशन चालू कर दिया गाइज। मार्केट ने लास्ट आवर्स में यहाँ जो है कंसोलिडेशन चालू कर दिया, यहाँ पे कंसोलिडेशन चालू कर दिया। और मार्केट को आपको यहाँ का लो, यहाँ का हाई मार्क करना है और एक बास्केट रेडी रखना है ताकि आप इसको ऑर्डर तुरंत पंच कर पाओ। और जैसे ही मार्केट ने इस लो को ब्रेक किया गाइस, आप लोगों ने फटाक से पुट लिया और पुट ने आपको एक अच्छा खासा टारगेट दे दिया। और हाँ एक चीज़ बता दूँ, लास्ट आवर्स है तो इसलिए आपको स्कैल्पिंग करनी है और तड़ाक से प्रॉफिट करके निकल जाना है, ठीक है। और प्रॉफिट होगा ही होगा, इसकी मैं गारंटी लेता हूँ, ठीक है। आप लोग कमेंट में करके जरूर बताना कि आप लोग को प्रॉफिट हुआ या नहीं हुआ। तो एक और आपको दिखाता हूँ, एक और आपको डे दिखाता हूँ ताकि बहुत लोग कन्फ्यूज हो जाएंगे, तो बहुत लोगों को जो है वो उस चीज़ों को समझ पाएँ, उस चीज़ों को सीख पाएँ, उन चीज़ों को इंप्लीमेंट कर पाएँ। तो चलो गाइज यहाँ पे कंसोलिडेशन आपको दिख रहा है, कोई छोटा मोटा कंसोलिडेशन यहाँ पे जो आपको कंसोलिडेशन दिख रहा है, यहाँ पे कहीं कंसोलिडेशन मुझे नहीं दिख रहा है गाइज, ठीक है। मैं आपको दूसरी कोई दूसरा दिन दिखा देता हूँ। दूसरा दिन गाइज, दूसरा दिन मैं आपको दिखाता हूँ। चलो यहाँ, यहाँ देख लो, यहाँ देखो गाइस, यहाँ देखो, यहाँ देखो, मान लो ये एक्सपायरी के दिन है, ठीक है, मान लो ये एक्सपायरी के दिन है और मार्केट अब जो है लास्ट आवर्स में यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है, ठीक है, एक्सपायरी के दिन है, लास्ट आवर मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है। डाउन साइड और अप साइड का आपने जो है वो मार्क किया और उसके बाद जैसे ही अप साइड ब्रेक किया आपने यहाँ पे जो है ट्रेड लिया और आपका देखो आप भाई ये जो ये जो ये जो एक्सपायरी का ये जो मूव होता है ना एक्सपायरी के दिन, ये जो लास्ट का मूव भाई इसमें जो दो दो रुपये का प्रीमियम होता है ना वो दस दस रुपये चले जाते हैं, मतलब आप समझ लो पैसा आपका डबल ट्रिपल चौपल हो गया है, ठीक है। तो इस तरीके से स्ट्रेटेजी काम करती है। स्ट्रेटेजी का नियम बता दूँ, स्ट्रेटेजी के जो नियम है वो मैं आपको बताता हूँ। स्ट्रेटेजी के पहला नियम ये कि एक्सपायरी का दिन होना चाहिए। दूसरा नियम ये कि एक्सपायरी के दिन आपको क्या करना है, एक्सपायरी के दिन आपको लास्ट आवर्स में ट्रेड करना है। किस में ट्रेड करना है, लास्ट आवर्स में आपको ट्रेड करना है, ठीक है, लास्ट आवर्स में आपको एक्सपायरी के दिन ट्रेड करना है। चौ तीसरा नियम, तीसरा नियम हो गया लास्ट ट्रेड में आपको, लास्ट टाइम में आपको ट्रेड करना है। चौथा जो नियम है, चौथा नियम भाई ये है कि आपको जो है, आपको जो है क्या करना है, आपको जो है अपना बास्केट पहले से ऑर्डर करके रखना है और जो कंसोलिडेशन का अप एंड लो मार्क कर रखना है, जहाँ ब्रेक करता है तुरंत घुसना है और तुरंत एग्जिट भी कर देना है। तो इससे आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट देखने को मिलेगा। प्रॉफिट आपको देखने को मिला तो वीडियो को जरूर लाइक करना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना।